योगी सरकार के विकास की गंगा गाओ गाओ अभ्यान में आज आपको लेकर आया है ग्राम सभा पंचायत कंकाहा विकास खंड मोहनलाल गंट नमस्कार मैं स्वागत करता हूँ आपका अंगामा टाइम्स नियूज में और आज आपको लेकर आया है योगी सरकार के विकास की गंगा इस ग्राम सभा में पहुची या नहीं पहुची जैसे कि एक नजारा आम पहे आपको दिखाया समुदाइक सोचाले का, जा इस ग्राम सभा में ग्राम प्रथान दplease और बलाक दिखार से समुदाइक के इंदर ग्रामिडों के लिए बनवाया जा रहा है, वह इसका कार् सचाले को देखने को विल लेकिन अभी जानते हैं ग्राम सभा के लोगों से और जंपरतीनीधी से कि आखेरोगी सरकार के विकास की गंगा और सरकार की उजनाओं का लाब किस तरह से उन्होंने ग्रामेड जनता को दिलाएं अब आपको लेके चलेंगे ग्राम सभ़ा के लोगों के पास और पूछेंगे जनता की सवाल जन पृती निध्यों से और सरकार से ग्रामसभा का नजारा हमने शुरुवात की सुलफ सोचाले से सर्वजनिक सोचाले से लेकिन जहां पर हम आपको दिखा रहे हैं कि इस ग्रामसभा में जादतर घर पक्के बने हुए लेकिन कुछ घर ऐसे भी है जो आज भी कच्चे है जहां प्रधान मंत्री आवास योजना और शैक कई तरह की योजनाएं ग्रामेड के लिए लोगों के लिए चलाई जा रही है और ग्रामसभा के लोगों के पास हमाये में उनी से पूस्ते हैं कि सरकार की योजनाओं का लाब आप लोगों को मिला नहीं मिला पर आप धहिं। सोंचले जोप अवास वास कच्चा गर पटका इकर्टी जए लावाद के लिए कभी लिखा पड़ी कुछ किया कुछ किया आनि प्रदान मंत्री आवास के लिए मुख मंत्री जिसे क्या कहना चाहेंगे अपने योगी जिसे क्या कहना चाहेंगे अपना नाम बताइए अवासवास चाहिए कि नहीं पक्की चाहिए कि कच्ची ही नहीं पक्की चाहिए एक दुकान दार भी है उनसे भी पूछते हैं कि इस ग्राम सबा में विकास कितना हुआ अपने वाले पंचायत चुनाओं में किस तरह के प्रत्याशी को चुनेंगे प्रत्यासी तो ठीक है इसके पास नहीं है रहने के लिए उसके च्छत होने चाहिए उन्हों ने बताया कि ग्राम सभा में विकास किये गए लेकिन डोगों दादा क्या नाम है रहते हैं यह रहते हैं यह रहते हैं यह पका है वार जड़वार उठा च्छत पड़ी है कि छत नहीं पड़ी जट पीछे ज़िए कालोणी देंना तो महा परी अद्धी करिकार ने कालोणी दी हैं सौचाले चले उचले उन्हें प्लाइब का पता है के लोनी मिल गए तौसे प्लाइब घ्री नहीं शरकार से कुछ कहना चाहें कि कोई आइसी चीछ जुना मिली हो कितती उमराय तुछ अर्य आमार फिर से चुराव होने हैं तो नए जो प्रधान होंगे या आपकी लोगों के जन पृति निधी होंगे उनमें क्या खासियत होगी जिसको देख के आप लोगों उनको चुनेंगे अजय आपका तो बुज़र्ग लोग अपने ग्राम प्रधान की तारीफ करने दादी क्या नाम है आपका आपका तो दादी बताओ ग्राम प्रधान ने और आपके ग्राम सभा में कितना विकास हुआ हम कैमरामेंस सरे कहेंगे अंदर लेकर चले और लोगों से जैसा कियना चायेंगे कि सड़क भी दिखाए कि आरसीशी सड़क इस इस कंकहा ग्रामसभा में बनाएगे है कहे न कहें, ग्रामसभा को विक्सित करने के लिए जो मातपूर कदं था, वो भी उछाएगे, लेकिन ग्रामसभा के लोगों से हम पूचेंगे, जानेंगे कि आखिर इस ग्रामसभा में पंचायती चुनाओं है फिर से लोग तैयारिया करने कई प्रधान प्रत्यासी होंगे इस बार किसको चुनने वाले हैं और क्या खूबिया होनी चाहिए भूबिया का जैसे पुराना प्रधान हमारा है तो यह सही है बढ़िया काम है सेट बदल गई तब बदल जाए तो उपर वाले हम लोग तो जुट्यान हासियत क्या होनी चाहिए है और यह कुछ घर कच्चे है उसके बारे में अब इनका मतलब जो कलोनिय दिया जाए पर सहुर का तो ग्राम सबा के लोग काफी तारीफ कर रहे हैं अपने ग्राम प्रधान कि क्पि क्ण कहा ग्राम सबाह में विकास की लाहर देखने को मिली लेकिन ग्राम सबाह के लोगों से हम और भी बात करेंगे ग्राम सबसाफ के लोगों से पर दानमन्तृ आवास यूजना के तहत कई लोगों को अवास मिला लेकिन कई लोगों के घर, अभी 20 ग्रामं साभा में कच्य वने हैं जौरोगों के सर पेच़त नहीं है, हम जिनके घर में समय हैं उनसे भात करते कि आखिर उनको सरकार की किन यूजनाओं का लाब मिला क्या नाम एक सुमन जी बताएं कि सरकार की किन यूजनाओं का लाब मिला हम का यह या लैटरीन मिले यही परदान जी कहीं है कि दो तीन महने में आ जाएगी तो हम कुछ लोगों को मिला प्रदान मंत्री आवाज की नहीं मिला अब हम का बेका पता इधर एक दू तीन घरन में मिला है अब हम हाँ कुछ लोग उम्मीद है कि मिलेगा हाँ वो तो कहीं नहीं बढ़े हैं कहीं तो हैं यह दो तीन महीन है अब वो जो बताईन है वह सुन रहे नहीं सड़क खड़न्जा नाली और कोई समस्या है गाउं में कि नहीं तो ग्राम सभा के लोग बता रहे हैं कि किस तरह से कई कि लोगों को यूजनाओ का लाब मिला लेकिन कई लोगों को नहीं मिल पाया जिस कारण से उन्होंने बताया कि इस ग्राम सभा में उनको प्रदान मंत्री आवास यूजनाओ का लाब नहीं मिला लेकिन ग्राम सभा में लोगों ने प्रदान की तारीफ बिकी लेकिन अभी और भी ग्राम सबभा के लोगों से पूछेंगी, कि सरकार की यूजनाओं का लाब उने मिला या नहीं? हमार साथ और लोग है इस ग्राम सबभा के जहां योगी सरकार के विकास की गंगा दिखा नहीं हम आए थे, यहां गरामीड लोगों से हम बात भी कर रहे हैं, हमासाज कुछ और भी लोग हैं जिन से जानते हैं कि गंका ग्रामसभा में सड़क, नाली, खरंजा, सौचाली तो उपलब धैं लेकिन और कौन सी सरकार की युजना है जिसका लाब इन ग्रामिर जनता को नहीं मिला यह जो है एक रामसभा में जो कच्छे मकान बढ़े हैं कुछ लोगों के उनको लाप नहीं मिला है बाकी बाकी जो भी योजना है वो तो मिल भी रही है लेकिन जो रहने के लिए आवास मिलना चाहिए उनको वो जो जरूरी है रहने के लिए रहने लिए रहने लिए छट चाह आने बाला पंचाईती चुनाव है जिसके लिए को प्रदान प्रतियासि है, आप लोगं के सामने होंगे, वो अपने बातों को रख रहे होंगे कि हम यह करेंगे वो करेंगे, तो आने वाले समय में गर seat change हो जाती है, तो किस तरह के प्रदान चुनेंगे आप लोगं हम लोग तो ही कहतने हैं जो विकास करेंगा इसको हम चुनें Rapha को किम तुमाजूदा परदाने विकास किया अनोंसे दिसके मुषए लोगों ने बताया कि विकास की गंगा कि उरहे वारा धी एक विपर्धा तो चाहते हैं कि यहां जाते हैं तो चाहते हैं जाते हैं यहां पर प्राइमरी है और जूनियर है यहां पर इंटर होना चाहिए इंटर होना जो बालिकाओं के लिए बेश्था अच्छी दसीव लड़कियां जाती मोहलालगन इसकूल नहीं यह तो प्राइबेट में जाए उससे अच्छा हम मनलब यह है कि लड़कियों के लड़कियों के लिए पढ़ने के लिए जो है हाई स्कूल और इंटर ये बहुत जरूरी ये हो जाए तो बहुत अच्छा है तो ग्राम सबा के लोग बता रहे हैं कि इस स्कूल में सभी चीजे सुनिश्चित तरीके से की गई है लेकिन एकी समस्या है जहां विद्याले की समस है लेकिन वह इस सवाल और जवाब लेकर हम पहुचे थे इस ग्राम सबा में जहां योगी सरकार के विकास की गंगा और ग्राम प्रधान पंचायती चुनाओं में जिस तरह की लहर है और आगे आने वाले चुनाओं में किस तरह से जनता अपने प्रतिनीदी को चुनेगी वो भी हमने दिखाने का काम के विश्मोईत के साथ मैं विक्रम आपसे जज़त चाहूंगा फिर मिलूँगा कि सुनाई ग्राम सभा में जनता के सवालों के साथ तमस्कार